अर्विंद केजरीवाल जी को गिरफतार कर लिया है लेकिन आज अर्विंद केजरीवाल जी की तरफ से मैं सभी दिल्ली वासियों को ये भरोसा दिलाना चाहती है कि चाहें अर्विंद केजरीवाल जी गिरफतार हो गए है चाहें अर्विंद केजरीवाल जी आज किंद्र सरकार की ईडी की हिरासत में है लेकिन दिल्ली वालों का कोई भी काम नहीं रुकेगा दिल्ली वालों का लगातार काम होता रहेगा दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी ने ED की हिरासत से मुझे बतौर जल मंत्री डाइरेक्शन्स भेजी है आदेश भेजा है कल जब ये कागस उनकी डाइरेक्शन्स के साथ मेरे पांस आया तो मेरी आखों में आसू आ गए मैंने सोचा कि कौन ऐसा व्यक्ति है जो इतनी विकट परिस्थिती में जब उनको गिरफतार कर लिया गया है उनको कैद कर लिया गया है जब उनको पता नहीं है कि वो जेल से बाहर कब आएंगे कौन ऐसा व्यक्ति है जो अपने बारे में ना सोच कर दिल्ली वालों के बारे में सोच रहा है कौन ऐसा व्यक्ति है जो अपनी इतनी बड़ी तकलीफ के बारे में ना सोच कर दिल्ली वालों की छोटी छोटी पानी और सीवर से जुड़ी समस्याओं के बारे में सोच रहा है ऐसा अव्यक्ति सिर्फ अर्विंद केजरीवाल ही हो सकता है क्योंकि अर्विंद केजरीवाल अपने आपको से दिल्ली का मुख्यमंत्री नहीं मानते हैं वो दिल्ली के दो करोड लोगों को अपना परिवार मानते हैं उन्होंने नौ सालों से दिल्ली की सरकार को ऐसे चलाया है जैसे कोई अपने परिवार की देखरे करता है उनके लिए दिल्ली वाले सिर्फ उनके वोटर नहीं है वो दिल्ली वालों के लिए से मुख्यमंत्री न एक भाई की तरह एक पिता की तरह चलाया है और यही कारण है कि आज इतनी मुश्किल परिस्थिती में होते हुए भी वो अपने परिवार के बारे में सोच रहे हैं हर दिल्ली वाले के बारे में सोच रहे हैं मैं बार्तिय जंता पार्टी को भी यह बताना चाहती हैं कि आप अर्विंद केजरी वाल को गिरफतार कर सकते हैं आप अर्विंद केजरी वाल को जेल में डाल सकते हैं लेकिन जो अर्विंद केजरी वाल का दिल्ली वालों से प्यार है जो अर्विंद केजरी वाल का दिल्ली जिवाल जी ने बतौर जल मंत्री मुझे अपनी इडी कस्टिडी से निर्देश भेजे हैं जो मैं आप लोगों को पढ़के सुना रही है अर्विन केजडिवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याएं हो रही है इसे लेकर मैं चिंतित हूँ चूकी मैं जेल में हूँ इस वज़े से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुख्य सचिर समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जनता को किसी तरहां की परिशानी ना हो जनता की समस्याओं का तुरंग और समूचित समाधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उप्राजिपाल महोदे का भी सहयोग लिए वे भी आपकी जरूर मदद करेंगे अर्विंद केजरीवाल आज भी गिरफतार होने के बाद भी अर्विंद केजरीवाल जी सिर्फ दिल्ली वालों के बारे में सोच रही है दिल्ली वालों के कामों के बारे में सोच रही है और आज मैं अर्विंद केजरीवाल जी की तरफ से आपको ये आश्वस्त करती हूँ कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल भी आज भी दिल्ली की पूरी व्यवस्था को निगरानी में रख रही हैं और दिल्ली वालों की देखने कर रहे हैं कि दिल्ली के तौल पर अर्विंद केजरीवाल जी लगातार मंत्रियों के कामों का रिव्यू करते हैं उनको आदेश देते हैं हमें कभी सुबह फोन पे कॉल करते थे कभी वाटसाप पे आदेश देते थे हर विभाग की काम पर वो एक क्लोज सुपर्विजन हमेशा बतार मुख्यमंत्री रखते आएं क्यूंकि अब वो केंद सरकार की हिरासत में है वहां से भी उन्होंने पूरी निगरानी रखी हुई है और क्यूंकि पानी की समस्या घर्मियों में बड़ी समस्या हो सकती है क्यूंकि पानी की समस्या पर लगातार प्रॉबलम चल भी रही थी इसलिए उन्होंने प्रायोरिटी पर पानी की समस्या को ठीक करने को कहा है